हेलो एवरीवन, जय श्री राम, जय श्री राधे। कैसे हो आप सभी? स्वस्थ और मस्त होंगे अपने अपने घरों में, और मैं भी बिल्कुल मस्त हूँ। यहाँ पर वेट लॉस जर्नी के बारे में मैं आपको बता रही हूँ कि मैंने अपना वेट लॉस कैसे किया। 82 से 65 पर आ गया है मेरा वेट। तो ये है सिया सीड्स, जिसको मैं एक चम्मच रात को भिगो देती हूँ और सुबह पानी में पी लेती हूँ। आधा गिलास पानी में मैं भिगो के रख देती हूँ और सुबह उस उस पानी को मैं हिला के पी जाती हूँ। और ये है एप्पल साइड विनेगर, जो कि आप सुबह सुबह ले सकते हो, लेकिन ध्यान रखिएगा इसको आप जो पाइप होता है ना, स्ट्रो, उससे ही पीजिएगा, नहीं तो आपके दांत खराब हो जाएँगे। और आप गूगल में सर्च भी कर सकते हो यूट्यूब पर कि एप्पल साइड विनेगर किस टाइम लिया जाता है। यहाँ देखिए, ये मेरे हस्बैंड गुलाब, ये गुलाब क्या सॉरी मोगरे का फूल लाए हैं छत पर से, भगवान के भी चढ़ाया है और मुझे भी दिया है। तो देखिए हाथ पर किस करके गए <laughs> और बस अब वो जाने की तैयारी में है, शॉप पर जा रहे हैं। और मैं अपनी बातें कंटिन्यू करती हूँ कि इससे एप्पल साइड विनेगर से और सिया सीड से आपके वेट में और आपके फैट में और आपकी टमी, जो पेट की टमी है, जो जमरी है, जो फैट जमा हुआ है बॉडी पर, वो आपका लूज होगा और वो हटेगा, वो टमी गायब हो जाएगी। जब आप सिया सीड्स को रात को भिगो के और सुबह इसको पियोगे खाली पेट, आपको खुद को फ़र्क पता चलेगा। सप्ताह भर पीना, आपको पता चल जाएगा कि इसका असर कितना असरदार दायक है। और एप्पल साइड विनेगर भी आप लोगे ना तो आपको पता चल जाएगा। एप्पल साइड विनेगर में आप आधा नींबू निचोड़ के भी ले सकते हो और एप्पल साइड विनेगर को आप सैलेड के ऊपर डालकर भी पी सकते हो। पीना नहीं है मतलब सॉरी, जैसे नींबू छिड़कते हैं ना अपन सलाद के ऊपर, ककड़ी टमाटर खीरे के ऊपर, वैसे ही आप इसके उसके ऊपर इसको थोड़ा सा बुरक दीजिए। लिक्विड टाइप में होता है, नींबू के रस की तरह इस तरीके से डाल दीजिए और आप इसको सलाद को खा लीजिए। और सिया सीड्स आप ओट्स में डालकर या दलिए में डालकर, जैसे भी आपको पसंद हो वैसे आप इसको खा सकते हो, इसका सेवन कर सकते हो। मैं तो प्लेन ही पीती हूँ। तो और आपको बत्तीस बार चबा चबा कर आपने खाने को खाना है। आप चाहे कुछ भी खाएं, कुछ भी खा रहे हैं, आप कुछ भी मत छोड़िए, आप मीठा मत छोड़िए, आप कुछ भी जो आप खाना, आपको जो भी फेवरेट चीज़ है, चॉकलेट है, आपको आइसक्रीम है, आपको जो भी तला भुना कैसा भी जो आप खाते हो वो आप खाइए, लेकिन आप इसको चबा चबा कर खाइए।
मैं ऐसे नहीं कहूँगी कि आप टीवी देखते हुए खाइए, टीवी देखकर खाना अच्छे अच्छी बात नहीं है, लेकिन मैं तो है उन सर के वीडियो देखती हूँ, वॉच करती हूँ और खाती हूँ, क्योंकि उसमें टाइम पीरियड होता है एक। तो 40 मिनट या 45 मिनट आपको लगाकर खाना ही है। कोई सीरियल देख लीजिए, कोई एपिसोड चलाकर, या कोई भजन या भग, भगवत गीता या अनिरुद्धाचार्य जी के जो प्रवचन आते हैं, प्रश्नोत्तरी आती है, आप वो देख सकते हो। बागेश्वर धाम वाले महाराज जी का देख सकते हो प्रवचन। आप कुछ भी चला लीजिए, लेकिन आपको 45 मिनट लगाकर चबा चबा के धीरे धीरे खाना खाना है। एक आपको सुबह जल्दी ही एक गिलास पानी में नींबू आधा निचोड़ के आपको पीना है, गुनगुने पानी में। और अगर आप चाहो तो उस गुनगुने पानी में शहद डाल सकते हो, लेकिन पानी ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो फ़ायदे की बजाय नुकसान करेगा। और पानी को हमेशा बैठ कर पिया कीजिए, नहीं तो घुटनों में दर्द होना शुरू हो जाता है। अगर खड़े होकर पानी पीते हैं तो लिक्विड वाली चीज़ कोई सी भी हो, उसको बैठ कर पीना चाहिए। और यहाँ पर मैं मेरे चिड़ियों के दाना पानी की व्यवस्था कर रही हूँ और आज आलू बैंगन की सब्ज़ी बनाई है, मशीन लगा दी है मैंने तीन चार बार कपड़े वॉश करने, वाइट कपड़े अलग, मेरे गाउन अलग, क्यों की कलर छोड़ते मेरे गाउन और स्वामी जी की जीन्स वगैरह वो अलग और बेटे की टी शर्ट वगैरह वो वाइट में डाल दूँगी। तो इस तरीके से मैंने खूब सारे कपड़े फैला रखे हैं और मशीन जो है वो लगा रखी है। फिर अचानक से स्वामी जी का फ़ोन आया और मुझे कहीं चलने के लिए बोला, तो आप वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए कि मैं कहाँ के लिए तैयार होंगी, कहाँ जा रही हूँ। आप भी मेरे साथ बने रहिएगा और आपको भी व्लॉग देखने में बहुत मज़ा आएगा कि मैं अलग-अलग जो है जगह आपको घुमाऊंगी, ले चलूँगी, तो आपको भी मज़ा आएगा। एक ही एक चीज़ देखने से बोरियत महसूस होती है, जैसे कि मैं रोज़ का जो डेली रूटीन बताती हूँ तो उससे क्या है आपको बोरियत महसूस होने लग जाएगी और आप बोलोगे रोज़ ही रोज़ एक ही एक चीज़ दिखाती है। तो बाहर घूमने जाना भी जो है वो भी ज़रूरी है। तो स्वामी जी का अचानक फ़ोन आ गया तो फिर मुझे जाना पड़ा। वैसे मेरा मन नहीं था बाहर जाने का, क्योंकि मेरे जो है मशीन लगा रखी थी कपड़ों की, तो पर फिर भी मैंने उनको हाँ बोल दिया है। और अब फटाफट से करते हैं अपना पूजा पाठ और दैनिक कार्य है वो करते हैं, उनका टिफ़िन पैक करते हैं। बस टिफ़िन पैक करने के बाद मैं तैयार हो जाऊंगी और मैं चल दूंगी। बत्ती को मैं इस तरीके से करती हूँ और क्लिप को मैंने बहुत फास्ट कर रखा है, क्योंकि रोज़ रोज़ पूजा दिखाना मुझे अच्छा नहीं लगता है, लेकिन फिर भी ये मेरा दैनिक कार्य है और डेली व्लॉग में डालती हूँ। इस वजह से फिर ये आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि मैं रोज़ मैं डेली का मेरा जो कार्य है वो क्या-क्या है, क्योंकि व्लॉग ही वही है इस वजह से। तो यहाँ मैंने धूप बत्ती लगा दी है और फूलबत्ती लगा दी है घी में और अब मैं जो है आरती कर रही हूँ। और बस आज टाइम कम है, इस वजह से मैं सुंदरकांड का पाठ नहीं कर रही हूँ, माफ़ी मांग रही हूँ भगवान से। और ये बत्ती जो है मेरे आ, ये इधर की बत्ती जो है वो यहाँ पर भगवान विराजमान है मंदिर में, सभी के लिए लगाई है यहाँ का दीपक। और मेरे टीलाजी महाराज और बालाजी महाराज का टिप टिल जो तिलक, वो तिलक क्या सॉरी जो दीपक है ना, वो मैं इधर परिंडे के पास में लगाती हूँ, परिंडा यानी मटकी के पास में। शुरू से यहीं लगाती हूँ, इसलिए मैं यहीं पर लगाती हूँ। और बाल धोए हैं आज मैंने, तो बालों में एक हल्का सा टॉवेल लपेट रखा है। आ, हम तौलिया बोलते हैं, लेकिन आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैंने टॉवेल बोला है। और यहाँ बैंगन आलू की सब्जी मेरी सिम पर बनती जा रही है, सिम कर रखा है मैंने गैस को, तो बिल्कुल सूखा नहीं बनाऊंगी, क्योंकि सूखा जो है वो स्वामी जी को यानी मेरे हस्बैंड को पसंद नहीं है सूखी सब्जी बिल्कुल। सूखी सब्जी मेरे बेटे को पसंद है, तो भिंडी वगैरह और ये सूखी बनती है, आलू प्याज वगैरह। और स्वामी जी जो है लचलचली सब्जी खाना पसंद करते हैं, तो इस वजह से मैं उनके थोड़ा सा पानी डालूंगी बैंगन आलू में। सब्जी मेरी बनती जा रही है। इधर मैं मेरा जो मेकअप है वो कर रही हूँ। मेकअप में मेरे लिपस्टिक, लिपग्लॉस, काजल, बिंदी ये होता है, तो और वो हिमालय की क्रीम है वो लगा ली। ज़रा सा बाल बना के मैंने जो है सिंदूर लगाने के लिए मांग निकाल लिया है। और यहाँ क्रीम में मैं एयरबड्स लगा के और क्रीम में इस तरीके से अप्लाई कर रही हूँ। ये ट्रिक मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताई है। और यहाँ पर मैं खजूर खा रही हूँ मुंह में, क्योंकि मुझे बहुत तेज़ भूख लग रही है, तो जल्दबाजी में थी तो सिंदूर भी यहाँ आगे की तरफ फैल गया। चलिए कोई बात नहीं, वैसे भी जहाँ मैं जा रही हूँ तो मुझे दूसरा वाला सिंदूर लगाना पड़ेगा, क्योंकि ऐसी मांग जो है फिर मुझे बाहर जाती हूँ तो मुझे अच्छी नहीं लगती है। और यहाँ पर मैं मेरी जो पानी वानी पी रही हूँ और अभी टैबलेट भी खाऊंगी। और बालों को ये देखिए कितने सारे बाल निकल आए, तो यहाँ तकिए के नीचे रख दिए मैंने और थोड़े बैठ कर मैंने खजूर खा लिए हैं। ये रबड़ बैंड मैंने धो लिए हैं और ये दूसरा अलोट मैंने लगा दिया है मशीन का, और एक बार का मैंने निकाल लिए हैं टी शर्ट वगैरह, तो वो सोफे पे ही फैला के मैंने रख दिए हैं। ये सब्जी हमारी बनके तैयार हो गई है। देखिए कितनी कलरफुली, कितनी यम्मी यम्मी है ना। आ गया ना आपके मुंह में पानी। तो ये लच लचली सब्जी बनके हमारी तैयार हो गई। स्वामी जी इसी तरीके की खाते हैं, खड़ी खड़ी सब्जी वो नहीं खाते हैं, सूखी सूखी। और ये डंठल मैंने इसलिए डाला है कि इससे सब्जी कड़वी नहीं बनती है। आप भी ये ट्रिक अपना के देखिएगा, डंठल समेत बनाइएगा। और यहाँ टिफ़िन पैक कर रही हूँ, तो ये रोटी बन गई है मेरी। रोटी को मैं, स्वामी जी ने एक रोल ला के दे रखा है, वेस्ट रोल है वो, दुकान पे से बचा हुआ वाइट कलर का कागज़ है, तो उसी को फाड़ कर मैं उसमें रखूँगी, क्योंकि मैं जो अपन यूज़ करते ना वो मैं नहीं लेती हूँ काम में, क्योंकि उससे क्या है, रोटी पसीज जाती है और ये यहाँ पर इस कागज़ में मैं लेती हूँ तो बस इसको थैली में रख दूँगी। और ये नया जो है मैंने बैग लिया है, क्योंकि वो वाला बैग मेरा धोने का हो गया है तो उसको धोऊँगी, मशीन लगा रखी है, मशीन में डाल दूँगी। आकर धोऊँगी कपड़े, जहाँ पर भी जा रही हूँ मैं तो आधे कपड़े धो दिए, आधे आकर धोऊँगी। और यहाँ पर मैंने ये नया बैग ले लिया है, क्योंकि मैंने थ्री का तीन तीन बैग एक साथ मंगवाए थे तो एक मैंने निकाल रखा है और एक ये निकाल लिया और एक रखा हुआ है अंदर। तो ये देखिए न्यू बैग हमारा रेडी है। और ये दो फ़ोन है जो इनको ठीक करवाने हैं, यहाँ मैं कपड़े फैला कर बैठ गई हूँ। तो किट मेरे बहुत सारे हैं, अब मैं देख रही हूँ इनमें से कौन सा पहनूँ, कौन सा पहनूँ। तो जहाँ जा रही हूँ वहाँ पर लाल कलर तो नहीं पहनना मुझे, तो लाल तो मैं पहनूँगी, नीला मैं भी, नीला भी नहीं पहनूँगी, क्योंकि बहुत सालों में मैं जहाँ जा रही हूँ वहाँ बहुत सालों में जा रही हूँ, बहुत दिनों में जा रही हूँ, इस वजह से ये मेरे किट हैं थोड़े फैल रहे हैं, तो आप ध्यान मत दीजिएगा। और ये जो खाली जगह है ना, ये टीवी का स्टैंड है, जब बच्चे मेरे बहुत छोटे छोटे थे ना तो ये स्टैंड मैंने ख़रीदा था और इस पर हम टीवी रखते थे। एलईडी तो अभी चला है, पहले टीवी चलता था, तो बस ये इसमें मैं वो किट रखती हूँ। यहाँ पर स्वामी जी अब ताला लगा रहे हैं <laughs> तो बस चलते हैं, वो आ गए हैं, टिफ़िन पैक हो गया है, टिफ़िन ले लिया मैंने, वाटर बॉटल ले ली, बैग ले लिया अपना, दोनों मोबाइल ले लिए अपने, और एक सुपारी की थैली रख ली मैंने, और दोनों फ़ोन ले लिए जो ठीक कराने, अगर टाइम मिला तो करा लूँगी। और यहाँ स्वामी जी ताला लगा रहे हैं और बस चलते हैं, और आप भी मेरे साथ चलिए। और ये मेरा लुक है, थोड़ा ढीला ढाला सूट पहना है मैंने, क्योंकि मैं जहाँ जा रही हूँ वहाँ काफ़ी टाइम लगने वाला है, इस वजह से टाइट सूट मैं वैसे भी पसंद नहीं करती हूँ, तो मेरे को ढीला ढाला सूट ही पसंद है। तो चलिए बने रहिए आप भी मेरे साथ। और जो मैंने एक्सरसाइज का बताया है आ, कि मैं एक्सरसाइज भी करती हूँ, इससे पहले वाले वीडियो में मैंने बताया है, मॉर्निंग वॉक पर भी जाती हूँ। अगर आप नहीं जाना चाहो तो नहीं जाओ मॉर्निंग वॉक पर, नहीं आप एक्सरसाइज कीजिए, लेकिन आप जो बत्तीस बार का फार्मूला है वो अपनाइए। आप चबा चबा कर खाना खाइए, चाहे कितना ही खाओ और आ, कुछ भी खाओ, लेकिन आपको खाना चबा चबा कर है और टाइम लगा कर आपको खाना है। और यहाँ पर मेन गेट का भी ताला लगा दिया है हमने। और वैसे बेटा है मेरा अंदर, लेकिन उसने बोला मम्मी ताला लगा जाओ, क्योंकि कुरियर वाले और आते रहते हैं। मेरे पहले पार्लर था ना यहाँ पर और मेहंदी क्लासेस चलती थी, तो अभी तक भी लड़कियाँ आती है, तो इस वजह से फिर परेशान वो बेल बजा बजा के परेशान करती है, तो फिर ताला लगा दिया।
और यहाँ पर हम निकल पड़े हैं अपनी राह पर, अपनी मंजिल की ओर। तो आप बने रहिएगा, या तो मैं नेक्स्ट व्लॉग में शेयर करूँगी कि मैं कहाँ गई थी, या फिर इस व्लॉग में ही कर दूँगी, क्योंकि मुझे पता नहीं है कितना लंबा होने वाला है व्लॉग। वैसे मैं चाहती हूँ कि छोटा सा छोटा व्लॉग बनाऊँ। गाइज़ मेरे वीडियोज़ आपको कैसे लग रहे हैं? अगर अच्छे लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, सपोर्ट कीजिएगा। अपनी फ्रेंड्स, फैमिली, रिलेटिव में मेरे लिंक को, वीडियो के लिंक को, चैनल के लिंक को शेयर कीजिएगा। और इंस्टा, ट्विटर, फेसबुक आदि, इंस्टाग्राम पर आदि पर आ, मेरे जो चैनल का लिंक है उसको शेयर कीजिएगा। और ये यहाँ पर मंदिर आया था, तिराया आया था, तो इधर क्या है कोचिंग सेंटर बहुत ज़्यादा है, तो बच्चे बहुत सारे खड़े हुए थे, तो वही मैंने आपको दिखाने का प्रयास किया है। और अब हम पुलिया के ऊपर चढ़ गए हैं और ये देखिए ये पुलिया है और ये देखिए, और ये हमारा गुलाबी नगरी जयपुर है। और बहुत ही अच्छा सुहावना मौसम हो रहा है, क्योंकि चार पाँच दिनों से बारिश हो रही है जयपुर में, तो इतना सुहावना मौसम हो रहा है। तो आप भी पकोड़े और कचौरी समोसे और मिर्ची बड़े और आलू बड़े और मूंगफली सेक कर खाइए और हलवा बनाइए, लपटा बनाइए। हमारे नाना जी को लपटा बहुत पसंद था। लपटा हलवे का ही एक रूप है। हलवा जो है थोड़ा टाइट बनता है, लपटा थोड़ा पतला बनता है। लपटा गुड़ का बनाते हैं तो और भी टेस्टी बनता है। और सत्तू घोल के पीजिए, तो अभी ये चीज़ें बहुत ही अच्छी लगती है। और बारिश का मौसम है तो अभी जो है जामुन भी आ रहे हैं, तो जिसको जामुन पसंद हो वो खाइए। यहाँ हमारी शॉप है, तो स्वामी जी को कुछ काम था तो वो रुक गए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपन कि हमें कहाँ जाना है, लेकिन मैं नेक्स्ट व्लॉग में बताऊंगी आपको कि मैं कहाँ गई थी, किस काम के लिए गई थी, क्यों गई थी, किस लिए गई थी और कितनी देर का काम था। और बस यही है। और अभी तो मेरे कपड़े धोने बाकी हैं बहुत सारे, और मैंने कुछ खाया पिया भी नहीं है। बस सुबह चाय पी थी, चाय पी के और जो है टोस्ट खाया था। और ये देखिए स्वामी जी यहाँ पर ये इस तरीके से दुकान को बढ़ा रहे हैं शायद। तो ये देखिए ये कूलर चल रहा है और स्वामी जी दुकान को बढ़ा रहे हैं। तो चलिए आगे नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे कि हम कहाँ जा रहे हैं, किस लिए जा रहे हैं, किस काम से जा रहे हैं। तो बाय बाय जब तक के लिए।